नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने चैनल Vedant Learning Point पे। आज का जो आपका टॉपिक है वो शालेय संस्कृति नेतृत्व एवं शिक्षक विकास डीएलएड सेकेंड ईयर के चौथे प्रश्न पत्र से है। इससे पिछले वीडियो में मैंने आपको शालेय प्रबंधन का अर्थ, शालेय प्रबंधन की आवश्यकता एवं महत्व को बताया हुआ है। लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और प्लेलिस्ट में भी आपको टॉपिक मिल जाएँगे। कई सारे टॉपिक मैंने करा दिए हैं, आप प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। और अगर आप चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे आपको डीएलएड का पूरा कोर्स फ्री ऑफ कॉस्ट कराया जा रहा है। साथ ही इंग्लिश ग्रामर कराई जा रही है और माध्यमिक जो शिक्षा है, इंग्लिश की जो किताब है छठवीं, सातवीं, आठवीं की एमपी बोर्ड की, उसको भी मैं जल्दी ही शुरू करने वाली हूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप सबके लिए। आइए शुरू करते हैं। विद्यालय प्रबंधन का क्षेत्र क्या क्या है देख लेते हैं। स्कोप ऑफ स्कूल मैनेजमेंट। भारतीय परिस्थितियों के अनुसार विद्यालय प्रबंधन में निम्नलिखित क्षेत्र आवश्यक माने गए हैं। देखिए क्या क्या। पहला है भौतिक प्रबंधन, दूसरा है मानवीय संसाधन प्रबंधन, कक्षा कक्ष प्रबंधन, विद्यालय की समय सारिणी का प्रबंधन, पाठ्य सहगामी क्रियाकलापों का प्रबंधन, शैक्षणिक कार्यों का प्रबंधन, पुस्तकालय का प्रबंधन, स्वास्थ्य तथा शारीरिक शिक्षा का प्रबंधन। भौतिक जैसे कि जो विज्ञान में आधारित होता है, पुस्तक प्रयोगशालाएँ वगैरह। मानवीय संसाधन जो होते हैं उनका प्रबंधन होना चाहिए। कक्षा कक्ष अच्छा होना चाहिए, उसका प्रबंधन होना चाहिए। समय सारणी होनी चाहिए विद्यालय में, वो होना चाहिए। सहगामी पाठ्य क्रियाएँ क्या क्या होती हैं वो सारी सबका प्रबंधन होना चाहिए। शैक्षणिक कार्यों में किस तरह से शिक्षा कराई जा रही है उन सब का प्रबंधन होना चाहिए। पुस्तकालय होना चाहिए और शारीरिक और स्वास्थ्य शिक्षा का भी प्रबंधन होना चाहिए। इसके बाद संग्रहालय तथा प्रदर्शनी प्रबंधन होना चाहिए। आवासीय व्यवस्था हॉस्टल का प्रबंधन होना चाहिए। परीक्षा प्रबंधन या उपलब्धि मूल्यांकन का प्रबंधन होना चाहिए। निर्देशन सेवा प्रबंधन होना चाहिए। विद्यालय अभिलेख प्रबंधन होना चाहिए। विद्यालय तथा समुदाय के संबंध का समन्वय होना चाहिए। संग्रहालय ये आज़ाद भगत सिंह की बंदूक या गांधी जी के कपड़े, इस तरह से संग्रहालय होना चाहिए। और किसी विद्यालय में हॉस्टल होना ज़रूरी है, होता ही होता भी है कई सारे विद्यालयों में। निर्देशन का प्रबंधन होना चाहिए। विद्यालय अभिलेख जो भी रजिस्टर होते हैं अभिलेख के, वो सब होने चाहिए। और विद्यालय से जो वहाँ का समाज है, समुदाय है, वहाँ के संबंध अच्छे होने चाहिए।
इसके बाद विद्यालय में अनुशासन का प्रबंधन होना चाहिए, क्योंकि अगर अनुशासन नहीं रहेगा तो सारे प्रबंध बेकार हैं। विद्यार्थियों का वर्गीकरण तथा उनकी उपस्थिति, जैसे S T S C general, इस तरह से वर्गीकरण होना चाहिए बच्चों का, और उनकी उपस्थिति का रजिस्टर होना चाहिए। अर्थ वित्त प्रबंधन, यानी कि पैसे का जो भी लेखा जोखा होता है, कितना, कितनी राशि आई, कितनी गई, वो प्रबंधन होना चाहिए। विभागीय अधिकारियों का समन्वय, जितने लोग काम कर रहे हैं उनके बीच में तालमेल अच्छा होना चाहिए। विविध सेवाओं जैसे भोजन, गणवेश, पाठ्य पुस्तकों का प्रबंधन होना चाहिए। जो मध्याह्न भोजन बनता है उसका, जो ड्रेस वितरित की जाती है वो, और पाठ्य पुस्तक जो वितरित की जाती है उनका सबका प्रबंधन जो है होना चाहिए। घर, विद्यालय तथा समाज में सहयोग, घर से लेके बच्चे के विद्यालय तक समाज का सबका सहयोग जो है अनिवार्य होता है, वो होना चाहिए। इसके बाद विद्यालय के निरीक्षण का प्रबंधन, विद्यालय का निरीक्षण हमेशा करते रहना चाहिए। पुरस्कार वितरण तथा दंड की व्यवस्था, वैसे दंड देना तो आजकल बंद कर दिया गया है, लेकिन जो है थोड़ा बहुत बच्चे से कह सुन के दंड दे दिया जा सकता है, लेकिन दंड की व्यवस्था वैसे नहीं होनी चाहिए। और पुरस्कार वितरण का प्रबंधन, प्रबंध होना चाहिए, जैसे कि कोई भी कविता का या किसी चीज़ का आयोजन किया जाना चाहिए। बच्चों का जो है मनोबल बढ़ाने के लिए प्रतियोगिताएँ आयोजित आयोजित की जानी चाहिए और उसी में पुरस्कार वितरण होना चाहिए। ये है सब आपके विद्यालय के प्रबंधन। विद्यालय प्रबंधन के उद्देश्य का टॉपिक आपको नेक्स्ट वीडियो में बताया जाएगा। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद। और चैनल पे अगर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और थोड़ा भी आपको अच्छा लगा हो टॉपिक तो इसे लाइक ज़रूर करिएगा। आप सभी का धन्यवाद। आप सभी का दिन शुभ हो।